Students, welcome to the selection campus. आज का जो हमारा बच्चों एडिटोरियल है उसका टाइटल है Desert home. ठीक है, किसके ऊपर है ये? आपका एक क्वेश्चन बदल चुका है। क्या बदल चुका है? जो 2021 में वर्ल्ड कप होना है टी ट्वेंटी का, वो इंडिया में नहीं होगा, वो होगा अब यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में। ठीक है, तो आपको ये पता होना चाहिए अबू धाबी जिसकी कैपिटल है। तो क्यों हुआ है ये आपको पता ही है, कोरोना के केसेस बढ़ गए हैं इतने, इसलिए यहाँ होने जा रहा है। और आपको पता है आईपीएल जो बीच में रोक दिया गया वो भी यहीं शिफ्ट हो रहा है। ठीक है, इन जो बचे हुए मैचेस हैं वो यहीं करवाने हैं, वर्ल्ड कप भी यहीं करवाना है। तो इसी के ऊपर आज का एडिटोरियल है, कैसे टीम इंडिया के लिए सही रहेगा या नहीं, क्योंकि यहाँ तो होम पिच है, खेल खेल के ये यूज टू हो चुके हैं इन पिचेस के, जीत सकते हैं। तो अब यहाँ वर्ल्ड कप करवाना ठीक है या नहीं है, तो इसी के ऊपर ही आज का एडिटोरियल है। पर वर्ड्स हमें सीखने को बहुत मिलेंगे, सिनोनिम्स भी मैं बोलता रहूँगा, साथ के साथ आप नोट करते चलिएगा। ठीक है, करें स्टार्ट बच्चों। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल कर लीजिए subscribe, so that you get daily notification on time. ठीक है, एक बजे से अराउंड ये शुरू होता है हमारा एडिटोरियल, इतना आप अच्छे से पहले रीड कर सकते हैं। और आप हमारी ऐप डाउनलोड कर लीजिए, जिसमें हम क्या दे रहे हैं आपको, एक तो इसकी पीडीएफ प्रोवाइड करवा देते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं। और रही बात ग्रामर की, वो तो इसमें पूरी की पूरी ग्रामर तो सिखाई नहीं जा सकती, हाँ कुछ पॉइंट डिस्कस किए जा सकते हैं। ठीक है, तो आप ग्रामर का एक पेड कोर्स है, बिल्कुल मिनिमम अमाउंट में आप जाइए, उसे देखिए। डेमो के लिए यूट्यूब पे वीडियोस पड़ी हैं, सेम वैसे ही वीडियो वहाँ मिलेंगी लगभग। ठीक है, डेमो वीडियोस हैं एक तरह से, देख सकते हो यूट्यूब में PLAYLIST में जाके किस तरीके से क्या करवाया जाता है। ये हो गया ग्रामर की बात। और उसमें आपको डाउट फैसिलिटी भी मिल रही है, आप टेलीग्राम पे व्हाट्सएप पे डाउट पूछिए, जो भी हमारे लिंक है सोशल मीडिया के सारे प्रोवाइड हैं ऐप में, डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का भी सब चीज़ होगा। करें स्टार्ट। वीडियो अगर लाइक कर दीजिएगा, अगर समझ आए तो आपको सब कुछ लाइक कर सकते हैं। चलिए करें स्टार्ट। चलो अब कर लेते हैं। Desert home, what is the meaning of desert? Meaning आपको पता होना चाहिए। अगर डेजर्ट वर्ब हो तो किसी को छोड़ देना, अकेला भी होता है, पर डेजर्ट आपका सिंपल रेगिस्तान, क्योंकि यूएई जो है मिडल ईस्ट में, ये क्या है ज़्यादातर वहाँ पे रेगिस्तान का एरिया है, जो ऊँटों पे लोग चलते हैं, आपको पता ही है। तो ये इसी के ऊपर है। ये एयरटेल Desert home की है, जो होम है वो बना लिया, डेजर्ट बना लिया, अपना घर वहाँ बना लिया, जो मैच यहाँ होने थे वहाँ होंगे अब। On UAE as India's cricket venue, venue जहाँ पे करवाया जाता है कुछ भी ऑर्गेनाइज, ठीक है। तो ये कह रहे हैं यूएई का क्या होना, इंडिया का क्रिकेट का ग्राउंड बन जाना ये। और जो भी आपको पार्ट ऑफ स्पीच से रिलेटेड प्रॉब्लम है बच्चे, ये सब चीज़ें डाउट में बताई जा सकती हैं। वीडियो पहले ही लंबी खिंच जाती है, तीस मिनट से ऊपर वैसे भी ज़्यादा हो जाती है लंबी। तो जो जो मेन है वो मैं फिर भी बताता रहूँगा, फिर भी डाउट है तो आपको डाउट ग्रुप ज्वाइन करना ही पड़ेगा आपको कोर्स के रिलेशन में अंदर जाके, उसी से हम डाउट बता पाएंगे आपको। ठीक है, ताकि आप कोर्स पढ़िए, एनरोल हो जाइए, तभी आपको चीज़ें समझ आएंगी पार्ट ऑफ स्पीच ग्रामर से रिलेटेड। तो ये करते हैं अब स्टार्ट। हाँ, Desert home हो गया ये। On UAE as India's cricket venue, किसकी बात कर दी? यूएई का एक इंडिया के क्रिकेट का वेन्यू होना, वेन्यू मतलब जहां ऑर्गेनाइज होने हैं cricket. India seems to have warmed up in, लग रहा, लगता अब है ये काम हो चुका है। जब भी किसी वर्ब के बाद परफेक्ट इन्फिनेटिव आ जाए तो उसका मतलब होना नहीं है, हो गया है, समझ गए। इंडिया के बारे में क्या लगता है कि वो टू हैव वार्मड अप, ये वर्ब है, क्या लगता है इंडिया के बारे में कि वो हो गई है, वार्मड अप हो गया। वार्मड अप का मतलब सुन लो, टू वार्म अप टू का मतलब होता है टू बिगिन और लाइक समथिंग, एंजॉय समथिंग, कि मतलब शुरू लग रहा है इंडिया के बारे में वो लाइक करना शुरू कर दिया उन्होंने क्या, यूएई को as a cricketing venue, cricketing adjective है, simple adjective, cricketing venue after earlier misgivings, after earlier misgiving, किसके बाद? पहले तो वो क्या कर रही थी इंडिया, अर्लियर यहाँ एडजेक्टिव और मिसगिविंग सिंपल नाउन है यहाँ पे। मिसगिविंग का मतलब a feeling of doubt, worry about a future, कि हम हार ना जाएं, ये ना जाए, तो चिंता थी। तो इसके बाद ऐसा लग रहा है शुरू हो चुकी है लाइक करना यूएई को। लाइक का मतलब सिंपल है एंजॉय करना कि हाँ ठीक है करवा दो, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तो वायरस ही बहुत है, तो अब ऐसा कह रहे हैं अर्लियर मिसगिविंग्स, मिसगिविंग का मतलब डाउट, ठीक है। The ICC T twenty world cup shift from India to, shift from India to UAE was inevitable, was necessary. Inevitable का मतलब जिसे टाला ना जा सकता, विच कांट बी अवॉइडेड, नेसेसरी, ये एडजेक्टिव है क्योंकि वाज लिंकिंग वर्ब है तो ये आपका एडजेक्टिव हो गया ना, इसे नोट कर सकते हो। इनएविटेबल का मतलब जिसे टाला नहीं जा सकता, जरूरी है, नेसेसरी है क्योंकि यहाँ वायरस के केसेस हैं। फॉलोइंग, क्यों? Recurrent waves of, recurrent, recurrent का मतलब एडजेक्टिव है या रिकरेंट वेव्स के लिए, रिपीटेड, रिकरिंग, ठीक है, रिपीट हो रही हैं जो वेव्स बार बार, फर्स्ट वेव सेकंड वेव ऐसे, ओ कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शंस, तो कह रहे हैं ये जो वेव आ रही है इसके कारण ये वहां करवा दिए, ठीक है। And the logistical difficulties of hosting an event featuring multiple squads, squads, तो कह रहे हैं और क्या प्रॉब्लम थी यहाँ इंडिया में करवाने में, लॉजिस्टिकल, लॉजिस्टिक का मतलब होता है कोई भी ऑर्गेनाइजेशन को मैनेज करना, अरेंजमेंट करना, सारे स्टाफ को, कई चीज़ें, होटल्स लेना, ये सारा मैनेज करना पड़ेगा ना, तो ये लॉजिस्टिक्स का पार्ट होता है सारा, प्रोडक्ट की पैकेजिंग से लेकर पहुँचाना कस्टमर तक, ये सारा लॉजिस्टिक पार्ट होता है। तो कह रहे हैं ये भी एडजेक्टिव है यहाँ पे। तो लॉजिस्टिकल डिफिकल्टीज जो है of hosting an event featuring multiple squad, तो कह रहे हैं एक लॉजिस्टिकल डिफिकल्टी भी थी होस्ट करने में एक ऐसे इवेंट को जिसमें इंक्लूड, फीचर का मतलब जिसमें जैसे किसी हीरो को फीचर किया गया इसमें, मतलब इंक्लूड किया गया जिसमें मल्टीपल टीम्स हैं, मल्टीपल टीम्स पार्ट लेंगी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप अगर इंडिया में करवा दिया जाए तो। तो कह रहे हैं वेव थी, लॉजिस्टिकल डिफिकल्टीज थी होस्ट करने में, तो हमने होस्ट नहीं किया। होस्ट मतलब जिसके, जिस कंट्री में होना है, जैसे जापान में टोक्यो में ओलंपिक होना है तो वो होस्ट कंट्री होगी। चलिए, Over the last few weeks, last few weeks से लेकर क्या कह रहे हैं, over the last few weeks क्या हो रहा है, the news first started as a source based whisper. News पहले स्टार्ट हुई एज अ सोर्स बेस्ड, पहले स्टार्ट हुई ये वर्ब है, as a source based whisper. Whisper का मतलब क्या होता है, फुसफुसा, धीरे धीरे बोलना, कुछ क्वाइटली, टू टॉक क्वाइटली, जिसके कितने ही वर्ड मैं आपको बता सकता हूँ। मर्मर भी बोलते हैं, M U R M U R, muttering भी बोलते हैं जैसे M U double T E R, mumble भी बोलते हैं M U M B L E, सारे एम से वर्ड हैं ये सारे लगभग, जिसमें धीरे धीरे बोलना होता है बिल्कुल ही। तो कह रहे हैं न्यूज़ पहले तो स्टार्ट हुई थी सोर्स बेस्ड, ओरिजिनेट हुई थी, कुछ निकली थी मतलब कहीं सोर्स से, थोड़ी बहुत कानों में आवाज़ आई थी। बिफोर, इसके बिफोर के बाद वाली लाइन बाद में होती है, बिफोर से पहले ही होती है, थोड़ी बहुत कानों में पड़ी लोगों के धीरे से। फिर उसके बाद क्या कर दिया, board of control for cricket in India BCCI top brass. जब बीसीसीआई इंडिया के जो टॉप ब्रास हैं, ब्रास का मतलब होता है, ये यहाँ पे टॉप ब्रास का मतलब नाउन का ही काम कर रहा है, ब्रास का मतलब हाई रैंकिंग। एक ब्रास तो आपको पता ही होना चाहिए, पीतल होता है जो कॉपर और जिंक का मिक्सचर, वो नहीं है ये। ब्रास का मतलब हाई रैंकिंग पर्सन किसी भी मिलिट्री में, किसी ऑर्गेनाइजेशन में। कह रहे हैं जब बोर्ड ऑफ क्रिकेट के जो काउंसिल के टॉप ब्रास हैं, हाई रैंक के कौन है लोग, आपको पता होना चाहिए, बीसीसीआई का हेड और कौन है सेक्रेटरी, सौरव गांगुली प्रेसिडेंट है और सेक्रेटरी कौन है, जय शाह, अमित शाह के जो लड़के हैं सेक्रेटरी ये हैं। इन्होंने जब इंडिविजुअली बोला क्लियरली, क्या क्लियर करते हो देखो, top brass president as source before the board of India, top brass president and secretary spoke individually, clearly stating that, spoke individually, क्या क्लियरली उन्होंने स्टेट करते हुए, स्टेट करना मतलब कहना, असर्ट करना, टेल बताना, क्या उन्होंने साफ तरीके से बताया that India would host the championship in the UAE. India UAE में होस्ट करेगी, यूएई को होस्ट नहीं करने देगी, इंडिया होस्ट करेगी, जब तो कह रहे हैं desert home. Finally the International Cricket Council issued a statement, ICC जो मेन है क्रिकेट की, ठीक है, जिसका दुबई में हेडक्वार्टर है, पता होना चाहिए, 1909 में शुरू हुई थी। वार कौन कौन है, मनु साहनी सीईओ माने जाते हैं और जो मेन चेयरमैन है ग्रेग बार्कले न्यूजीलैंड के जो हैं, मनु साहनी इंडिया के हैं, और ये जो बीसीसीआई ये इंडिया की है, ठीक है। तो कह रहे हैं for the International Cricket Council issued a statement, इन्होंने क्या स्टेटमेंट इशू की, डिक्लेयरिंग दैट, ये पार्टिसिपल है यहाँ से, क्या डिक्लेयर करते हुए, that the tournament will be held, tournament कब होगा, from October 17 to November 14 with Oman. Oman भी एक कंट्री है मिडल ईस्ट की, वेस्ट एशिया की कंट्रीज बोला जाता है ओमान, मस्कैट जिसकी कैपिटल है, रियाल भी है जिसकी करेंसी, ठीक है। तो ये कह रहे हैं, तो ये कह रहे हैं क्या टूर्नामेंट होगा, इंडियन ये क्रिकेट काउंसिल ने भी स्टेटमेंट इशू कर दी है, और जिसमें ओमान भी स्टेप इन करेगा, ओमान कंट्री भी स्टेप इन, स्टेप इन का मतलब यूं कह लो इन्वॉल्व होना, या तो किसी की हेल्प करने के लिए स्टेप बढ़ाना या फिर इन्वॉल्व होना। तो ओमान भी स्टेप इन करेगा एज अ को होस्ट, ये भी एक को होस्ट की तरह काम करेगा, को ऑथर, को फाउंडर मतलब एक ने फाउंड नहीं किया, उसके साथ एक और भी था। को ऑथर मतलब एक ने बुक नहीं लिखी, साथ में कोई और भी है। तो इंडिया अकेला होस्ट नहीं करेगा, ओमान भी करेगा फॉर द क्वालिफायर्स। तो ये कह रहे हैं क्वालिफायर्स, ये जो मैच होना है क्वालिफायर, इनके लिए ओमान ने भी कदम आगे बढ़ाया है इसमें मैच होने के लिए, ठीक है। जो भी मैच होगा इसमें ओमान भी करेगा को hosting. Once the BCCI scheduled, Oman में भी, मतलब आप यूँ समझिए को होस्ट का मतलब यही है, ओमान में भी मैच होंगे क्वालिफायर के मैच, जो बाद में क्वालिफाई कर जाएंगे उनके लिए ओमान में भी मैच होंगे। Once the BCCI scheduled the remainder of the IPL, once जैसे ही बीसीसीआई ने क्या किया, एक बार शेड्यूल कर दिया रिमाइंडर, रिमाइंडर एक तो रिमाइंडर होता है, एक रिमाइंडर जो बच नहीं जाता, डिवाइड करते हैं कुछ बच जाता है, रिमाइंडर, रिमाइंडर का मतलब यहाँ पर क्या है, नाउन है, सिंपल आर्टिकल लगा हुआ है, द रिमाइंडर का मतलब है residue, balance, rest of the IPL, क्योंकि आईपीएल आपको पता है बीच में ही रोक दिया गया, उसके बचे कुचे मैच वहां होने हैं, ठीक है, यूएई में, तो एक दुबई में बताया गया था, ठीक है। Once the BCCI scheduled the remainder of the IPL in West Asia ahead of the T twenty World Cup, तो कह रहे हैं जब एक बार बीसीसीआई ने शेड्यूल कर दिए थे बचे हुए मैच आईपीएल के वेस्ट एशिया में, अहेड ऑफ का मतलब बिफोर ऑफ, प्रीपोजिशन सही है क्या है, before of T twenty World Cup, World Cup होने से पहले जब आईपीएल के मैच होंगे फिर वर्ल्ड कप होगा जाके, ठीक है, वो तो अक्टूबर नवंबर में जैसे वर्ल्ड कप होना है, तो जब कर दिए थे ये इन्होंने, इट वाज नो सरप्राइज, तो कोई सरप्राइज नहीं था डेट द प्रीमियर चैंपियनशिप, ये जो premier important championship world cup जिसे कहते हैं, टू वुड फॉलो सूट, तो कह रहे हैं ये चैंपियनशिप भी वुड फॉलो सूट, सूट का मतलब कई होते हैं, एक तो वर्ब की बात करूँ तो ये सूट करता है तुम्हें, ठीक है, एक तो वर्ब की बात तो छोड़ दो, नाउन की बात कर लेते हैं, outfit, dress, suit, legal action को भी सूट कहता है, उसने फाइल सूट कर दिया तुम्हारे खिलाफ, मतलब लीगल एक्शन। बट यहाँ फॉलो सूट अपने आप में एक फ्रेज है जिसका मतलब होता है इमिटेट करना, नकल करना। तो कह रहे हैं जब इन्होंने जब आईपीएल वहां कर दिया तो इसमें कोई सरप्राइज नहीं था, ये जो प्रीमियर चैंपियनशिप थी ये भी वहीं होगी, ये तो होनी थी, ठीक है। With it three grounds at, कहाँ कहाँ है तीन ग्राउंड यूएई के, दुबई में, अबू धाबी में और शारजाह का जो ग्राउंड है, बीइंग इन क्लोज प्रॉक्सिमिटी, कहाँ होने से, बीइंग इन क्लोज प्रॉक्सिमिटी, कहाँ होना, कहाँ होना इनका, क्लोज प्रॉक्सिमिटी में होना, प्रॉक्सिमिटी का मतलब नज़दीक है ये तीनों ग्राउंड, ठीक है, तीनों ग्राउंड बिल्कुल कहाँ है, नज़दीक हैं, पार्टिसिपल का काम कर रहे हैं यहाँ पे बीइंग, तो नज़दीक क्यों है, आसपास लगे हुए हैं इसलिए नज़दीक है, और क्या इसमें किलोमीटर का डिस्टेंस कम है। क्लोज प्रॉक्सिमिटी, प्रॉक्सिमिटी का मतलब सीख लो अब, सिंपल है, नाउन होता है, कई वर्ड बता दूंगा इसके, क्लोजनेस, नियरनेस, जक्स्टापोजिशन भी यही होता है कि पास में रख दो दो चीज़ों को ताकि कंपैरिजन कर सकें। प्रोपिनक्विटी अच्छा वर्ड है, ये बार बार पूछा जाता है, प्रोपिनक्विटी, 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 ये भी नज़दीकता ही होती है। तो कह रहे हैं तीनों पास हैं तो इसलिए अब ये यूएई क्यों लिखा है, क्योंकि देखो ये जहाँ पर ये शुरू हुआ था यूएई के लिए ही बोला था, यहाँ पर एक लाइन थी दैट द, हाँ, विद इट्स थ्री ग्राउंड, विद आया था ना अकेला, तो ये इसी के लिए आया था यूएई। तो ये कह रहे हैं यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के जो तीन ग्राउंड है आपस में बिल्कुल पास पास हैं, तो यूएई ने cuts out the need, cut out, कोई चीज़ कट आउट कर देना मतलब रिमूव कर देना, हटा देना, ठीक है। नीड फॉर एयर ट्रेवल, तो एयर ट्रेवल की नीड ही खत्म कर दी। And teams can adhere to, adhere to bio bubbles, और team can adhere to, adhere to का मतलब फॉलो करना, स्टिक रहना रूल से, फॉलो कर सकती हैं क्या, to bio bubbles in their respective hotels, तो टीम अपना बायो बबल को भी फॉलो कर सकती है अपने अपने होटल्स में, ठीक है। बायो बबल्स का मतलब पता होना चाहिए आपको। बायो बबल एक चीज़ है जो क्रिकेट में कई बार यूज़ करने लग गए हैं जब से कोरोना फैला है। इसमें यूँ कहा जाता है कोई भी डॉक्टर आएगा आपके पास आएगा, आप कहीं बाहर नहीं जाओगे, कुछ खाना पीना चाहिए यहीं आएगा, तो आपको इस बायो बबल के अंदर अंदर रहना है, ये नहीं कोई गुब्बारा बना दिया और इसमें रहते हैं, बस वो एरिया फिक्स कर देंगे, आपको इससे बाहर नहीं निकलना, ठीक है। आईपीएल में भी करा था, ये फेल हो गया, प्लेयर्स को कोरोना हो गया तो आईपीएल बंद कर दिया गया था। चलिए, तो कह रहे हैं तो टीम अडहेयर कर सकती है, फॉलो कर सकती है। अडहेयर टू का मतलब फॉलो करना है, रूल्स रेगुलेशन जो भी हैं बायो बबल में रह के अपने अपने होटल्स में। An essential requirement in this fraught times of a constantly mutating virus, तो ये एक एसेंशियल बहुत जरूरी रिक्वायरमेंट थी in this fraught times. Fraught times का मतलब बड़ा ही चिंता वाला टाइम, एंक्शियस कह सकते हो आप, यूं कह सकते हो एंक्शियस टाइम्स है, यूं जो चिंता में भर दे, नर्वसनेस में आपको डाल दे, यूज कर लो। और भी वर्ड हैं इसके पास, तो कई वर्ड हैं इस तरह के। डिस्ट्रोट, जिसमें रोट रोट आए ना, वो सारे चिंता वाले वर्ड हैं। Distraught, overwrought, R O U G H T, overwrought है, डिस्ट्रोट है, और ये तो सबको ही पता है एंक्शियस, ठीक है, वरीड, तो ये इसका मतलब तो ऐसे टाइम पे, ठीक है। Of a constantly mutating virus, जो कॉन्स्टेंटली पूरे, कॉन्स्टेंटली मतलब यहाँ एडवर्ब है या एडजेक्टिव है, वायरस है, ऐसा वायरस जो म्यूटेट कर रहा है कॉन्स्टेंटली, ठीक है। म्यूटेट का मतलब चेंज होना, अपने रूप बदलता जा रहा है, ठीक है। ये इसके लिए पार्टिसिपल है, ये एडवर्ब है क्योंकि ये वर्ब भी है। आगे इतनी बात समझ। India hosted England earlier this year. बाकी ये चीज़ें ग्रामर के कोर्स में अच्छे ज़्यादा सिखाते हैं, क्यों एडवर्ब है क्यों नहीं है वो आप पढ़ सकते हो डेमो में, बेसिक की वीडियो में जाके, बेसिक में जाइए, उसमें पार्टिसिपल के बारे में बता रखा है, यूट्यूब पे डेमो ले लीजिए, आठ वीडियो डाल रखी है बेसिक की, यही चीज़ सिखाई जाती है। India hosted England earlier this year, India ने होस्ट किया था इंग्लैंड को इस साल से, अर्लियर दिस ईयर का मतलब इस ईयर की शुरुआत में ही, दो हज़ार इक्कीस में किया था, फरवरी मार्च में, जब कोरोना कुछ था नहीं ऐसा। And the IPL to commence this summer, और आईपीएल भी शुरू हुआ था इन समर में ही, नहीं गर्मियों में, आपको पता है अप्रैल मई में शुरू हो गया था पर बंद कर दिया। बट द पेंडेमिक सर्ज, पर पेंडेमिक का सर्ज इंक्रीज होना, इंक्रीज इन समथिंग, ठीक है, तो ये नाउन है। Meant that the league had to be suspended, तो क्या हुआ पेंडेमिक के सर्ज ने क्या बता दी, मतलब था मींट डेड मतलब होना, मतलब किसी चीज़ का। सर इस पेंडेमिक के सर्ज ने क्या मजबूर कर दिया कि लीग को क्या करना पड़ा, league had to be suspended, league को सस्पेंड करना पड़ा था। While a second wind was sought in the desert sands prior to the T twenty world cup. और जबकि सेकंड विंड के बारे में क्या चाहा गया था, क्या वांटेड, सीक सोट, सोट का मतलब चाहना, कि Desert सैंड में खेली जाए second wind prior, prior to the T twenty world cup, prior मतलब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले, ठीक है, सेकंड विंड। तो कह रहे हैं ये जो आईपीएल की लीग थी इसे क्या करना पड़ा, सस्पेंड करना पड़ा बीच में ही। While a second wind, second wind, wind का मतलब सेकंड विंड एक फ्रेज होता है, इसका मतलब पता है क्या होता है, नाउन है ये। सेकंड विंड का मतलब होता है able to continue something different, मतलब कोई चीज़ आप जारी रखने में पूरे सक्षम हो पाना, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट थी, यूँ समझ लो able to continue something difficult after you have been tired of that, मतलब पहले आप थक गए, थक गए बहुत ज़्यादा, फिर आपने दोबारा जारी करने की सोचा उस काम को, सेकंड विंड खेलने की सोची, तो कह रहे हैं सेकंड विंड वही है, दोबारा जारी करने की हिम्मत करना जो काम डिफिकल्ट हो। तो कह रहे हैं सेकंड विंड के बारे में क्या प्रयास किया गया कि वो Desert सैंड में खेल लीजिए prior to the T twenty world cup, world cup से पहले, क्योंकि अभी आईपीएल के मैच होंगे फिर जाके वर्ल्ड कप होगा। डैट आता है दो क्लोज को जोड़ने के लिए, अभी एक और क्लोज आएगा उसको जोड़ेगा क्योंकि ये मेक्स वर्ब है। देखो फॉर अ ईयर, ऐसे साल के लिए India, for a year India post its domestic cricket makes it the makes it all the more difficult for it to suddenly lend its weight to international fixtures at home. ठीक है, कह रहे हैं इस साल के लिए इंडिया ने जो अपना डोमेस्टिक क्रिकेट बिल्कुल ही बंद कर रखा था कोरोना के कारण, तो ये जो चीज़ है ना मेक्स इट, इस चीज़ को और ज़्यादा डिफिकल्ट बना देती है फॉर इट, फॉर इट मतलब इंडिया के लिए, to suddenly lend its weight, अचानक से lend its weight to international tournament at home. Fixtures का मतलब क्या होता है, जो भी टूर्नामेंट मैचेस होने हैं, ठीक है, सपोर्टिंग इवेंट होने हैं एट होम, ये और ज़्यादा डिफिकल्टी बना देता है। Suddenly lend its weight, lend its weight का मतलब होता है to make something probable, credible, attest, vindicate, certify, कि ऐसा हो जाए, मतलब किसी ने कोई बात कही तो यूँ अगर वो एविडेंस दिखा देता है तो आप कहोगे लैंड वेट, तो इसकी बातों में लैंड वेट है, यूँ समझो do you have any evidence that lend weight to your assertion, ये जो बात कह रहे हो तुम्हार, तुम्हारी कोई एविडेंस है जो इसको मतलब जस्टिफाई कर दे, क्रेडिबल कर दे। तो कह रहे हैं इस चीज़ ने और ज़्यादा डिफिकल्ट बना दिया इस चीज़ को जस्टिफाई करवा पाना, इस चीज़ को प्रोबेबल करवा पाना कि इंटरनेशनल फिक्सचर जो इंटरनेशनल मैच है ये घर पे हो पाएंगे, क्योंकि डोमेस्टिक क्रिकेट बिल्कुल ही बंद था, तो इस चीज़ों ने और ज़्यादा डिफिकल्ट बना दिया। ठीक है, इंडिया के लिए ये वर्ब आ गई पोस्ट, तो ये that's for year India post domestic cricket, तो ये पूरी बात के लिए आ गया ये आपका मेक्स। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
नाउ डेट द, ये पूरा फ्रेज भी कई बार वर्ब होता है, ये सिखाया जाता है इसमें। नाउ डेट प्रोनाउन के टॉपिक में, नाउ डेट द एम्बीवेलेंस, ये नाउन है यहाँ पे, ई एन सी वाले वर्ड नाउन होते हैं। Now that the ambivalence has been shed, तो ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है इसकी। नाउ डेट, अब क्या हो रहा है, ये जो एम्बीवेलेंस है ये शेड हो चुकी है, शेड हो चुकी है। एम्बीवेलेंस का मतलब एम्बीग्विटी सुना होगा, एम्बीवेलेंस का मतलब अनसर्टेनिटी, डाउट, इनडिसीजन, इक्विवोकेशन, इक्वी दोनों तरफ से जो बोले वो अनसर्टेन है, vocal, equivocation. Has been shed, shed का मतलब बताओ, शेड के कई मीनिंग होते हैं। शेड का मतलब गिरना, शेड टीयर आंसू बहाना, बाल गिर जाना, लॉस ऑफ हेयर, शेड होता है। पर शेड का यहाँ जो मीनिंग है वो ये होता है, कई बार कहते हैं हमें छुटकारा पाना है, कई इंप्लॉइज़ को निकाल देते हैं, शेड द एम्प्लॉइज़, क्यों, आपको चाहिए ही नहीं, घाटा हो रहा है कंपनी में, तो यहाँ ये वही है टू गेट रिड ऑफ। तो कह रहे हैं अब जो अनसर्टेनिटी है वो जा चुकी है, उसका से छुटकारा पा चुका है, पता है अब कहाँ होना है। It is interesting to note that, तो ये इंटरेस्ट है नोट करना, the emergence of UAE as a popular neutral venue. तो कह रहे हैं ये बड़ा इंटरेस्टिंग है नोट करना कि ये यूएई का निकल कर आना एक पॉपुलर न्यूट्रल वेन्यू है। न्यूट्रल वेन्यू का मतलब जिसमें सारी टीमों के लिए न्यूट्रल है ना, ये किसी को फ़ायदा तो नहीं होगा ना, दुबई की तो वैसे ही टीम नहीं है कोई, ठीक है ना, इंडिया को फ़ायदा ना पाकिस्तान को फ़ायदा ना ऑस्ट्रेलिया को, सबके लिए एक फॉरेन कंट्री हो गई है। तो कह रहे हैं न्यूट्रल वेन्यू की तरह निकल गया ना। Fans of a certain vintage, vintage यहाँ पे नाउन है क्योंकि सर्टेन एडजेक्टिव है। अब विंटेज के अगर एडजेक्टिव होता तो उसका मतलब होता हाई क्वालिटी, जैसे बोलते हैं vintage car, vintage dress, high quality. पर नाउन होना जब विंटेज तो उसको बोलते हैं विंटेज को पीरियड, एरा, युग, ठीक है। तो कह रहे हैं fans of a certain vintage, उस टाइम के, उस क्वाल यूँ समझ लो उस पीरियड के कुछ फैन है निश्चित पीरियड के, वुड रिकॉल पास्ट, वो क्या करेंगे, बूढ़े हो गए हैं जो हो, तो वो जो पहले पुराने लोगों का क्रिकेट देखते थे सचिन तेंदुलकर वगैरह का, would recall past joust, recall का मतलब याद करना, ये वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट आपका, रिकॉल पास्ट जॉस्ट, जॉस्ट का मतलब सिंपल है क्या, जॉस्ट का मतलब टूर्नामेंट लगा लो जिसमें दो ओपोनेंट खेलते हैं बड़े क्लोजली, उनमें टूर्नामेंट में बड़े कम्पीट करते हैं क्लोजली होके। घोड़े, वैसे ये जो वर्ड यूज़ होता है ज़्यादातर जब घोड़े पे सवार होके भाला लेके लड़ाई करते हैं उसके लिए टूर्नामेंट, उस लड़ाई के लिए जोस्ट बोला जाता है, पर ये भी जोस्ट बोल दिया। तो कह रहे हैं वो रिमेंबर करेंगे उन पास्ट जोस्ट को जो शारजा में खेला जाता था, जो past joust at Sharjah lit up, past joust at Sharjah, ये मैदान है, ये क्या हो गया, टूर्नामेंट हो गया। तो कह रहे हैं fan of certain vintage would recall, उन्हें याद आएगा वो पास्ट के टूर्नामेंट जो शारजा में खेले गए थे, ठीक है, जिन लिट अप बाय द, और वो टूर्नामेंट वो जो lit up, lit up light की सेकंड फॉर्म है, light lit lit, lit up, lit up का मतलब इल्यूमिनेट कर देना, इनलाइवन कर देना, मतलब उसमें जान सी भर देना। जो lit up by the legendary exploits, legendary famous exploits के द्वारा लिट अप कर दिए गए थे वो टूर्नामेंट, मतलब इल्यूमिनेट कर दिए गए थे, मतलब उनमें जान भर देना, इनलाइवन कर दे, लेजेंडरी एक्सप्लोइट्स। एक तो देखो बच्चों एक्सप्लोइट वर्ब होती है, किसी का फायदा उठाना, डोंट एक्सप्लोइट द वर्कर्स, किसी कंपनी के मालिक को कह दिया, मतलब अपने एडवांटेज के लिए। एक एक्सप्लॉइट यहाँ पे नाउन है, लेजेंडरी आपको पता ही है, फेमस, तो एक्सप्लॉइट का मतलब यहाँ पे है स्टंट, ठीक है, हीरोइक परफॉर्मेंस, मतलब something unusual brave someone has done, जिसे मैन्यूवर भी कहते हैं, M A N O E U V R I, V R E sorry, M A N O E U V R E, ठीक है, फीट भी कहते हैं जिसे, ऐसा मतलब एफर्ट। तो कह रहे हैं ये लिट अप हो गया था ग्राउंड, मतलब इल्यूमिनेट हो गया था, जिंदा हो गया था उनकी परफॉर्मेंस देखे, by the legendary exploits of stars, जो फेमस एक्शन मतलब उनके जो एक्शन थे स्टार्स के, कौन से स्टार्स जो कहाँ से कहाँ रेंज थे, की वैरायटी उनकी, जावेद मियांदाद टू सचिन तेंदुलकर। जावेद मियांदाद पाकिस्तान के कोच हैं अब, ठीक है, मतलब पाकिस्तान के कोच थे, अब तो नहीं है, इन बड़े अच्छे बैट्समैन थे उस टाइम के, टू सचिन तेंदुलकर, इनसे लेकर, इनसे इनके एक हीरोइक परफॉर्मेंस से, इनके जो ब्रेव एक्शन थे, ब्रेव बड़ा नहीं अच्छा खेलते थे, उनको कहते हैं एक्सप्लॉइट्स, मतलब मैन्यूवर, इनके करतब, फीट, ठीक है, तो इनके करतब से वो ग्राउंड लिट अप हो गया था, ये बोल रहे हैं इसमें। And then India stayed away, ये वर्ब है स्टे अवे, और तब इंडिया थोड़ा दूर हो गया था फॉर अ वाइल, थोड़े टाइम के लिए, as talk about bookies and off field corrupt influences surface. जैसे ही क्या कह रहे हैं, जब बुकीज की बात चलने लगी, बुकीज आने लग गए, मतलब मैच फिक्स होने लग गए, और ऑफ फील्ड करप्ट इन्फ्लुएंसेस, जो off field corrupt influences surfaced, ठीक है, बुकीज और ऑफ फील्ड करप्ट इन्फ्लुएंसेस ने सरफेस किया, सरफेस का मतलब ऊपर आ जाना, सरफेस पे आ जाना, अपीयर होने लग जाना। ऑफ फील्ड, ऑफ फील्ड का मतलब फील्ड से बाहर, जो आपकी प्राइवेट लाइफ है उसमें करप्ट इफेक्ट, इन्फ्लुएंस मतलब इफेक्ट, ये नाउन है यहाँ पे, करप्ट इन्फ्लुएंसेस सरफेस, उन्होंने सामने आने लग गए, बुकीज लोग, मैच फिक्स होने लग गए, तो इंडिया थोड़ी देर के लिए दूर हो गया था, मैच वगैरह फिक्स करने लग गए दाऊद। और मीनवाइल इसी दौरान टेररिज्म स्कार्ड पाकिस्तान, टेररिज्म से इंजर्ड हुआ हुआ पाकिस्तान, ये पास्ट पार्टिसिपल है, स्कार का मतलब मार्क, कोई आपको इंजरी हुई और उसके मार्क लेफ्ट रह गए, निशान रह जाएं उसके, वो तो स्कार, इंजरी भी कह सकते हो इसमें सिंपल आप, ठीक है, डिसफिगर कर देना किसी को। तो कह रहे हैं मीन वाइल टेररिज्म स्कार्ड पाकिस्तान, जो टेररिज्म स्कार्ड पाकिस्तान का मतलब टेररिज्म से इंजर्ड हुआ हुआ, ऐसी इंजरी उस पर लगी हुई ना पाकिस्तान में, अटैक होते रहते हैं, आपको पता है एक श्रीलंका की टीम गई थी पाकिस्तान में खेलने, गोलियां चलने लग गई थी वहाँ पे, आतंकवादियों ने गोलियां चला दी थी, तो ये निशान है उस पर, टेररिज्म से हारा हुआ स्टेट है ये, ठीक है, उस पर इंजर्ड स्टेट है ये, पास्ट पार्टिसिपल का काम करेगा ना ये पाकिस्तान के लिए। तो ये कह रहे हैं इस दौरान terrorism scarred Pakistan kept the UAE at its home venue, तो उस टाइम यूएई को पाकिस्तान ने अपना होम वेन्यू बना लिया था कि हम वहाँ मैच करवाएंगे। एज नर्वस राइवल्स, जो नर्वस कंपिटिटर थे पाकिस्तान के, जो और टीम्स थी, रिफ्यूज टू लैंड इधर एट कराची और लाहौर, या कराची और लाहौर में उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया था उतरने से। लैंड का मतलब आपको पता है ग्राउंड में उतरना, मैच खेलना, रिफ्यूज़ कर दिया, साफ साफ मना कर दिया, हम नहीं आते हैं तो गोलियां चलती हैं। जब श्रीलंका पे चली है तो देख सकते हो आप न्यूज़ चैनल्स पे, यूट्यूब पे मिलेंगे आपको, श्रीलंका वाले खेलने गए, जयसूर्या और वगैरह, गोलियां चला दी।
सिंस देन, तब से India has warmed up to the UAE, तब से India has warm up to, warm up to का मतलब मैं बता ही चुका हूँ, बिगिन टू लाइक और enjoy UAE as a cricketing outpost. एक क्रिकेटिंग, क्रिकेटिंग मतलब रिलेटेड टू क्रिकेट, एक एडजेक्टिव है। तब से इंडिया एंजॉय करता है या पसंद करता है यूएई को एक क्रिकेटिंग आउटपोस्ट, अपना एक क्रिकेटिंग आउटपोस्ट, आउटपोस्ट है, सॉरी आउटपोस्ट क्या होता है? आउटपोस्ट सिंपल है, जैसे ये मिलिट्री का मेन चीज़ है और यहाँ पे एक आउटपोस्ट बना दिया जाता है ताकि वो एनिमीज़ वगैरह पे नज़र रखी जाए, जो मतलब अपनी जगह से कुछ दूर हो, कुछ छोटी मोटी बिल्डिंग हो जहाँ पे गवर्नमेंट अपना काम करना चाहती है, तो उसे आउटपोस्ट कहते हैं, ठीक है। अटैक करना, सिंपल पॉइंट ऑफ अटैक। तो कह रहे हैं तब से क्रिकेटिंग आउटपोस्ट को लाइक करने लग गए यूएई में इंडिया भी। वाइल पाकिस्तान उसी समय, वाइल का मतलब उसी समय पर Pakistan has found a few visitors willing to play on its turf. तब से पाकिस्तान ने ये भी ढूंढ लिया है थोड़े बहुत विजिटर्स जो विलिंग हैं, तैयार हैं, उत्सुक हैं, फ्यू विजिटर्स विलिंग पार्टिसिपल का काम कर रहे हैं, ठीक है, to play on its turf. Turf का मतलब मैदान, ग्राउंड, घास वगैरह जहाँ उगती है, ठीक है। तो कह रहे हैं थोड़े बहुत उसने ढूंढ भी लिए हैं विजिटर्स, आने लग गए हैं लोग, डर कम हो गया जब से। As a second host for the IPL, second host for the IPL, second host क्यों बोल रहे हैं इसे? पहले तो इंडिया में होना था ये, अब यूएई में हो रहा है। UAE has always step forward, UAE ने हमेशा ही स्टेप फॉरवर्ड, स्टेप फॉरवर्ड का मतलब होता है आगे आना किसी की मदद करने के लिए, ठीक है, टू गिव और offer help. And India had an instant solution, और इंडिया के पास एक इंस्टेंट सॉल्यूशन था for इस T twenty world cup hosting crisis. ये पूरा का पूरा यहाँ पे कंपाउंड नाउन है, जो T twenty host, T twenty world cup hosting का क्राइसिस, यहाँ वैसे पोस्ट वैसा अंत लगाया नहीं इन्होंने। तो कह रहे हैं और इंडिया के पास इंस्टेंट सॉल्यूशन यही था कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को होस्ट करने का क्राइसिस भी वहीं से दूर हो सकता था कि वर्ल्ड कप हम होस्ट कैसे करेंगे, ठीक है। और यूएई का सामने आ जाना हेल्प करने के लिए, हैज ऑलवेज स्टेप फॉरवर्ड, हमेशा तैयार था वो तो कि सामने आओ हमारे पास भी कुछ पैसा आएगा, हेल्प करने के लिए ऑफर करने में तैयार था। और इंडिया के पास इंस्टेंट सॉल्यूशन भी यही था। After winning, after winning the inaugural, inaugural का मतलब होता है स्टार्टिंग, बिल्कुल पहला, फर्स्ट, जीतने के बाद, ये जेरेंड है यहाँ पे, after winning the inaugural ICC world T twenty, ठीक है, कह रहे आफ्टर विनिंग द, जीतने के बाद, क्या जीतने के बाद, इनॉग्रल पहला आईसीसी वर्ल्ड टी ट्वेंटी जो साउथ अफ्रीका में हुआ था, जिसने युवराज ने छः छक्के मारे थे और धोनी ने जिताया था पहली बार हमें कोई वर्ल्ड कप 2007 में। कह रहे हैं जीतने के बाद India has suffered a title drought and they, तो इंडिया तब से क्या सफ़र कर चुका है, टाइटल ड्रोट। टाइटल ड्रोट का मतलब अपने नाम कोई टाइटल करवा ही नहीं पाए, ड्रोट का मतलब कमी, जैसे बारिश की कमी। तब से टी ट्वेंटी का कोई भी, चौदह साल हो गए आज कोई भी मतलब हमारे पास ट्रॉफी नहीं आई है। And there is a case for course correction, तो देयर इज अ केस, तो यहाँ पे एक केस है फॉर कोर्स करेक्शन, मतलब अपने को ठीक करने की ज़रूरत है, टू गेट समथिंग बेटर करने की कुछ ज़रूरत है, ठीक है। बट बिफोर डैट, तो ये there is a case for course correction, तो ये ज़रूरत है। कोर्स करेक्शन का मतलब अपना रास्ता ठीक करें, प्लेयर्स वगैरह को सही से मैनेज करें। बट उससे पहले इट्स डुअल यूनिट्स, डुअल मतलब ट्विन कह लो, जुड़वा कह लो, दो कह लो, दो यूनिट, इंडिया की दो यूनिट मतलब दो टीमें बना दी गई हैं इंडिया की, कि भाई एक को तो कह दिया है कि तुम जाके श्रीलंका में टी ट्वेंटी खेल के आओ, जो शिखर धवन वहाँ के कैप्टन है, और एक को कह दिया तुम जाके टेस्ट मैच इंग्लैंड में खेल के आओ, उसके विराट कोहली हैं, तो दो यूनिट होगी ना। हैव, तो उससे पहले क्या करना पड़ेगा इस dual unit, have to tackle, क्या टैकल करना पड़ेगा, six limited overs contest, six limited over contest मतलब छः मैच होने हैं, तीन वनडे तीन टी ट्वेंटी, इन्हें लिमिटेड ओवर्स कहते हैं, ठीक है, इन श्रीलंका में, और फाइव टेस्ट इंग्लैंड में, उनके साथ टैकल करना है, उनके साथ डील करना है उससे पहले। ये था हमारा आज का एडिटोरियल। थैंक यू बच्चों, नोट कर लेना वो क्या वर्ड बार बार रीड करके शेयर कर दिया करो वीडियो को, शेयर करोगे उतना ही हम आपके लिए बता रहे हैं एफर्ट ज़्यादा कर पाएंगे, एंटोनिम सिनोनिम की ले पाएंगे। अगर आप शेयर करोगे, लोग देखेंगे तभी तो हम एफर्ट करेंगे, कुछ वो देखेगा ही नहीं तो हम क्या किसके लिए बनाएं, किसके लिए करें, तो आपका फ़र्ज एक है शेयर करना, ठीक है। Thank you.